हरी ओम ओम गानेश कर्मकानबाय आनत्पाथक में आप सभी का स्वागत करता हूं और आप सभी को सरवा प्रथम तो श्चानी प्रदोश की बहुत-बहुत श्चानी प्रदोश के विशय में जो मुख्यारूप से नाम है भगवाण श्चानी नामों से आप रदोश के व्रत के काल में पर्टीकुलर अनाज है धान्य है उसको भगवाण श्चाने और वह अरपन करने से क्या-क्या लाब होता है, वो सारी चीज़े आज मैं practically विडियो के माध्यम से, विशाई के माध्यम से आपको बताऊंगा, दिखाऊंगा, अगर आपको आज का यहाँ विशाई वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, शेयर करें, चैनल पर आयो हो, तो सब्सक्राइब अवश्य किजिएगा, तो सर्वा प्रतम में आपको यह बता दू, कि यह जो शनी प्रदोश है, तो यह शनी प्रदोश जो है, इस वर्ष अर्था तो इस बार छे तारीक को है, शनीवार युक्त प्रदोश है, इसलिए इसे शनी प्रदोश कहा जाता है दूसरी बात कि यह जो प्रयोग है आप सुबह से लेकर छे तारीक को शनीवार को सुरिय उदई से लेकर दूसरे दिन सुरिय उदई के तक किसी भी समय आप कर सकते हो कैसे करना है क्या-क्या उसमें, तैयारिया करनी है प्रिपेरेशन करना है वह सब आपको दिखाऊं संशित में मैं आपको बता दू जैसे उसमें काले तिल का प्रयोग है, सफेद तिल का प्रयोग है, साबुत मुंग है, चने की डाल है, भस्म है, मसूर की डाल है, लॉंग और एलची भी है, जो बगवान के उपर इन नामों से हम अरपन करने वाले हैं अब इन सारी चीजों का अरपन करने का फिर अर्थ क्या है, मिनिंग क्या है, काले तिल जो बगवान रुद्र, शिव के रुद्र स्वरूप को बहुत ही प्रसन्यता देने वाले हैं, और काले तिल अरपन करने से शिव प्रसन होते हैं, और मुल रुप से स्वास्ति हमारा साबूत मुग अर्थात हरे मुग अरपन करने से बुद्धी की प्राप्ती होगी ज्यान की प्राप्ती होगी विद्या की प्राप्ती होगी व्यापार में वृद्धी होगी और अगर बुद्ध ग्रह से जुड़ी कोई समस्या होगी तो वो भी समाप्त हो जाएगी उसके प न कई शाम्ति प्राप्त होगी और जो सबसे बड़ा फाइदा होगा वो यह है कि अगर आप कर्ज से पीडित हो तो कर्ज से मुक्ति होने के द्वार खुलेंगे उसके पस्चा चने की दाल तो नव ग्रहों में जो देवता के स्वरूप में ब्रहस्पति को माना गया है और स् को करने का कुछ किया कराया हो कोई करने का कुछ तंत्र मंत्र का हमारे उपर प्रयतन कर रहा हो हमें या हमारे परिवार में किसी भी प्रकार से किसी को भी कोई भी ऐसी समस्याओ हो नजर दो शादी हो तो उन सब की मुक्ती है तो जो लॉंग है और इलची है वो भी हम आजरपन करेंगे और मिश्री भी जो मन में कपट बाव होता है मुझ से मिठे होता है लेकिन मन में एक कडवी जबान होती है या कडवे वीचार होते है किसी के लिए कटू वीचार होते है तो वो भी मलीनिता मन का मैल दूर करने के लिए मिश्री भगवान को अरपन करते है अब ये जो है ये करने के लिए अधिक कुछ करने की आवशकता नहीं है विशेश कोई संकल्ब भी करने की आवशक्ता नहीं है संकल्ब में आपको जो आपकी एक अच्छी कामना हो बगवान से सिर्फ यही प्रातना करनी है सरवा प्रथम आच्वन करना है जैसे तीन बार जले कर पी जाए चौती बार हाद दो दीजे उसके बश्चात बगवान शिव को नमस्कार करके जो भी मन से संकल्ब हो खास करके यह प्रदोशवरत में कर रहा हूँ या कर रही हूँ उसकी पूर्ती है तू हे शिव जी मैं आपको इन नामों के द्वारा आपके नामों के द्वारा यह अरपन करूंगा या करेंगी या फिर आपकी कोई कामना हो जैसे विद्यार्ती है तो विद्या प्राप्ती है तो किसी का विवा नहीं हो रहा है तो विवा हाँ जल्दी से जल्दी शिगर हो जाए उसके लिए ग्रह बंदन की मुक्ती के लिए तम्त्र मंत्र बाध्यादी निवारण हेतू या ऐसे कोई भी चीज है कोई कामना है उसके निवारण हेतू मैं यह कर रहा हूँ या कर रही हूँ बस इतना संकल्ब करना है और इसके बाद अब कैसे बगवान के उपर वहाँ अरपन करना है और कौन से नाम से इसमें नाम का मह महत्वा अधिक है तो चलिए वहाँ शुरू करते हैं तो जैसे मैंने कहा कि यहां पर देखिए हम दो आज प्रयोग करेंगे अर्थात पूजा करेंगे एक जो अन्न बगवान भोलेनात को अरपन करना है और पर्टिकुलर उसी नामों से क्योंकि उसमें नाम का विशेश महत् तो यह मैंने पहले से रेडी किया है अर्थात में यह भी कह दू कि मैंने थोड़ी देर पहले अपने ही खुद के लिए भी मतलब मानिये कि एक अर्चन किया है तो अभी मैंने ऐसे का ऐसा ही बगवान के उपर रखा है तो इस तरह से आप यह सारी चीज़े पहले से रेडी किया है और विशेश इसमें तो नी समदे है दीप और दुप के बिना तो कभी ये कुछ होई नहीं सकता तो मैंने ये भी रेडी किया है आप चाहे तो पहले से दीप प्रजवलित कर लीजे और दुप बत्ती प्रजवलित कर लीजे तो भी चलेगा और आप चाहे तो भगवा आदी करना है आचमन मतलब तीन बार जल पिना है चौथी बार अपना हाथ दो दीजे और स्वच्छ कपड़े से साप कर दीजे और फिर जैसे मैं अब आपको दिखा रहा हूँ वैसे एक-एक नाम बोलना है और एक-एक चीजे उसके उपर अर्पन अर्थात बगवान के उप अर्पन करनी है और इसमें कोई मातरा का ऐसा नहीं है क्योंकि नाम काफी ही मतलब कम है तो ऐसा नहीं है कि हमें इतना ही गराम चाहिए इतना ही शायद हो सकता है यह वीडियो में आपको अधिक लगे लेकिन यह एक-एक चमत जितना ही मैंने लिया है यह सारी चीज आप पह से कर सकते है तो चलिए अब हम एक-एक नाम बोलके बगवान के उपर यह सारी सामगरी जो है एक-एक करके अर्पन करेंगे उसके बाद उनहीं नामों से पंचाम रुच से बगवान के उपर अभिशेख हम करेंगे तो जैसे सबसे पहले काले तील लेने है और काले तील ले करके फिर बगवान शिव के ऊपर थोड़े थोड़े करके आप अरपन कर सकते हो और नाम कम है और अन्य ज़्यादा है तो आप उसके इसाब से मैनेज करके भी सारी चीज़े अरपन कर सकते हो या एक ही चीज़ पे ही बगवान के बार बार नाम बोलके जैसे मैंने ये तिल लिए, मैंने शिव जी के सारे नाम बोलके अरपन किये, फिर मैंने दुसरे सफे तिल लिए, फिर ऐसे भी कर सकते, लेकिन ज़्यादा वीडियो लंबा ना हो, इसलिए मैं लंबा ना खिचके सिधा ही, जैसे आपको बताऊंगा, इस प्रकार से बगवान शिव के उपर सारे काले तीर अरपन कर दिये, फिर बोलना है, ओम महादेवाय नमाहा ओम रुदराय नमाहा ओम नीलकंठाय नमाहा ओम सशी मौलिने नमाहा ओम उगराय नमाहा ओम उमाकंठाय नमाहा ओम इशानाय नमाहा Oम विष्वेष्वराय नमाहा ओम त्रिम्बकाय नमाहा om tripurushaya namaha, om tripurantakaya namaha, om tri-kagni-kalaya namaha, om kalagni-rudraya namaha, om nila-kandhaya namaha, om sarveśvara namaha. इस प्रकार से आप देख सकते हैं, हमने पूरा का पूरा द्रव्य अरपन कर दिया, मुख्य रूप से इन नामों का महत्व है और ये नाम से ये सारी चीज़े अरपन करना हमारे शास्तर में लिखा है, इन ही नामों से आप बिल पत्र भी अरपन कर सकते हैं, इन ही नामों से जैसे अभी हम पंचामृत से अभिशिक भी करेंगे और इन ही नामों से मैंने ये द्रव्य भी सारा अरपन किये और आपने सारे द्रव्य भी देखे और मैंने आपको बताया कि जैसे व्यापार में वृद्धी है तू, नवग रहो की अनुकुलता है तू, फिर विद्या प् उपर भी कभी-कभी पुजापात की वज़े से अगर हम अधिक पुजापात करते हैं तो किसी ना किसी की भी नजर दो शादी लगते हैं तो फिर उसमें भी कही ना कही दिक्कते होती है तो हरे मुंग हमने चड़ाए ताकि व्यापार की वृद्धी हो, बुद्धी की प्र प्राप्ती होती है उसी प्राकार से अक्षत चड़ाए एक उपचार या विशेश दरव्या के रूप में जिससे चंद्रबल हमारा जो है वो सही हो, बगवान शिव की कुरूपा प्राप्त हो, काले तील चड़ाए तो उससे हमारा आरोग या अच्छा रहता है और बगव हाज से मुक्ति है तो हमने वह भी चड़ाया, तो इस प्राकार से इनहीं नामों से यह द्रव्या चड़ाना है, अब हम इनहीं नामों के द्वारा, इसी नामों को बोलते हुए वगवान शिव के ऊपर पंचामृत से अब अभिशेख करने है, विशेश और कोई विशेश्वार कोई विदिविदान आदी नहीं है, तो अब हम करते हैं पंचामृत्से अभिशेक ओम नमाशिवाया हरिह ओम ओम भवाय नमाः ओम महादेवाय नमाः ओम रुदराय नमाः ओम नीलकंथाय नमाः Om Shashi Mauline Namaha, Om Ugaraya Namaha, Om Umakantaya Namaha, Om Ishanaya Namaha, Om Vishveshwaraya Namaha, Om Triyambhakaya Namaha, Om Tripurushaya Namaha, Om Tripurantakaya Namaha, Om Trikagnikaala, Om Trikagnikaalaya Namaha, Om Kalagni Rudraaya Namaha, Om Nila Kandhaaya Namaha, Om Sarveshwaraya Namaha, बस यही नाम बोलके ऐसे पंचामरुच से अभिशेक कर लीजे, और फिर शुद्य जल से अभिशेक करना है, और शुद्य जल अभिशेक करते करते हैं, Om Namah Shivaya, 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 भी बोल सकते हैं, या फिर कोई भी बगवान का मंतर अश्लोक, बगवान शिवजी का बोल सकते हो, जैसे ओ मृत्युन्जय महादेवा, त्राहिमाम्शर्णागतं, जनममृत्युजराव्यादि, पीडितं कर्मबंदने, अब भगवान को शुद्य जल से, संपुर्णा रूप से स्वच करके, फिर भगवान को हम टिकादी लगाएंगे, और फिर इस प्रायोग, इस विशेश विदान का हम समापन करेंगे, तो अब आप देख सकते हैं, मैंने बगवान को बहुत ही सुन्दर तरीके से, शुद्य जल से स्नान करवा दिया, बगवान को यहाँ पर मैंने बस्मा आदिका, चंदन के साथ मैंने थोड़ी से मिश्रित की है बस्मा, तो टिका भी लगाया, बीच में आप देख सकते हो कि मैंने कुमकुम का भी टिका लगाया है, बहुत लोग कहते हैं कि शिव जी को कुमकुम नहीं चड़ाया जा सकता, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्यूंकि जैसे मैंने बहुत बार बोला है कि कुमकुम चंदन लेपित लिंगम, तत्प्रणमामी सदाशिव लिंगम, लिंगास्टकम में ही तो हम बोलते हैं कि कुमकुम और चंदन से लेपित लिंग होता है, क्यूंकि ये शीव और शक्ती द आप यहाँ पर दिपक दिख सकते हो और यहाँ पर दुब्बती है तो कहने का मूल रुप से तात पर यह है कि मूल जो नाम मैंने बताए उन नामों से ही उन द्रव्या को और पीत करें उसके पश्चात उन ही नामों से बगवान शीव के उपर आप पंचामरित से अभिशे कर फिर बगवान को शुद्ध जल से सुन्दर रुप से सनान आधी करवा के सवच करके बगवान को टिका आधी लगाईए और फिर ऐसे बगवान को शीव को ऐसे ही वापस अपने स्थान पर विराजित कर लिजेगा यह इस प्रकार से तो यहाँ पर यह विशेश रुप से ज जनिवार युक्तमावसादी में भी कर सकते हैं इन्शोट में आप यही प्रयोग इनही नामों से प्रदोश में अवश्य कर सकते हैं और प्रदोश में यहाँ विदान करना चाहिए तो जैसे आपने देखा कि हमने बगवान शिव के उपर अभिशेक भी किया और बगवान के उपर अन अरपन भी किया क्योंकि यह लिखा हुआ है कि बगवान शिव जी के उपर इनही नामों से आप बाद में बेल पत्र भी अरपन कर सकते हो इनही नामों से पंचामरुद से अविश्य करना चाहिए और इन ही नामों से हमने यहाँ धन्य अरपन भी किया जो करने से शनी प्रदोश में तो बहुत ही बड़ा पुन्य मिलेगा आप चाहे तो हर एक प्रदोश में भी कर सकते हैं और शीव कुरुपा प्राप्ति है तो यहाँ अवश्य करना चाहिए तो अब तक आप देखते हैं रहिया कर्मकार्ण भाय आनंद पाठक मेरे साथ ओम नमस्षिवाय हरा हरा महादेव ओम गाने जैस्याराम